हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। आपका फिर से स्वागत है हमारे चैनल Perfume Guru पर। सबसे पहले हैप्पी न्यू ईयर, नव वर्ष की शुभकामनाएं सभी लोगों को। आई होप ये साल आप लोगों के लिए, हम सभी के लिए बहुत ही अच्छा हो। और दोस्तों, इस नए साल में एक बहुत ही बढ़िया तोहफ़ा भेजा मुझे Scentido वालों ने। Scentido को मैं पहले भी इंट्रोड्यूस कर चुका हूँ इस चैनल पर। Scentido जो है दोस्तों एक लग्जरी परफ्यूम ब्रांड है, यानी कि स्टोर है, ब्रांड नहीं है। वो अलग अलग ब्रांड्स को होस्ट करते हैं। जिस तरीके से आप किसी भी लग्जरी स्टोर में चले जाएं, कपड़ों का लग्जरी स्टोर हो, कैल्विन क्लाइन हो गया, गुची वगैरह, एडिडास क्लासिक को भी आप गिन सकते हैं एथलेजर में। तो उस तरीके के जो स्टोर्स होते हैं वैसे ही एक परफ्यूम स्टोर है जिसका नाम है Scentido। उन्होंने एक पैकेज भेजा। They were very kind and nice, it's very generous of them to do this. पिछली बार भी उन्होंने भेजा था तो मैंने डिस्कस किया था सब कुछ। और इस सरप्राइज़ में बहुत ही मज़ेदार उन्होंने परफ्यूम से, एक बहुत ही हिस्टोरिक परफ्यूम ब्रांड है, यूके का फ्लोरिस ब्रांड है। और इनका जो एग्जिस्टेंस, इनकी जो हिस्ट्री में बड़ी पहले से बहुत ही इंटरेस्टिंग जो है, एक सिंपल सा जो कहते हैं ना, एक ट्रेडमार्क काइंड ऑफ थिंग, 1730 में शायद इनका जो ब्रांड है या कह लीजिए कि जो परफ्यूम हाउस है वो इस्टेब्लिश हुआ था। तो जनरेशन दर जनरेशन, सिक्स एट्थ जनरेशन जो है अभी परफ्यूमर्स इस ब्रांड के लिए काम करते हैं। तो it's not just a brand, it's a legacy. मैं कहता हूँ अगर कोई भी चीज़ इतनी पुरानी हो गई तो वो एक ब्रांड नहीं रहती, वो एक लेगेसी बन जाती है। तो चलिए दोस्तों, इनके परफ्यूम्स देखते हैं। I am pretty sure आपको भी इसके बारे में जानकर जो है बहुत खुशी होगी। तो चलिए लेट्स स्विच ओवर। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से दिखता है हमारा surprise box, gift box from Scentido. It looks beautiful in these colours as always. और मज़ेदार चीज़ ये है कि इसके अंदर इन्होंने जो परफ्यूम्स भेजे हैं वो Floris London की तरफ से हैं और इन और कुछ सैम्पल्स भी इन्होंने भेजे हैं। इनका लोगो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है, बहुत ही बढ़िया प्यारा सा लोगो है इनका। इन्होंने एक पर्सनल नोट है अंदर, हैप्पी न्यू ईयर विश करते हुए, मैरी क्रिसमस विश करते हुए। मैंने सोचा था न्यू ईयर पे ये वीडियो बनाऊँ, लेकिन मुझे लगा सब लोग बिजी होंगे तो क्यों ना हम एक बढ़िया दिन निकालते। तो ये लोग Floris London के परफ्यूम्स को लॉन्च कर रहे हैं अपने स्टोर पर। ऑनलाइन प्रेजेंस भी बहुत ह्यूज है, आप चेकआउट कर सकते हैं। और यहाँ पर दो सैम्पल्स फ्लोरिस की तरफ से, ये है सफ़ीरो, ये है जे एफ। हम आज सब कुछ स्प्रे करके देखेंगे। एंड ये ये है ख़ास चीज़, Floris Santal Eau de Toilette. ये इनका बहुत ही पॉपुलर परफ्यूम है दोस्तों, बहुत ही हाई रेटिंग है। अगर आप Fragrantica वेबसाइट पर जाएंगे जहाँ पर परफ्यूम्स की इन्फॉर्मेशन मिलती है और रिव्यूज़ मिलते हैं, तो आपको इसके बारे में पता चलेगा कि this is perfume which is quite loved. इसे जल्दी से अनबॉक्स करते हैं और आपको बताते हैं कैसा लगा ये परफ्यूम।
तो दोस्तों चलिए हम डिस्कस कर लेते हैं आज के सेंट्स को। सबसे पहला जो सेंट है वो यहाँ पर मैंने स्प्रे कर रखा है, सेफिरो। सेफिरो जो है दोस्तों वो एक फ्रेश फूजर है, यानी कि समर्स में लगाने वाला एक स्प्लैश या मेंस फ्रेग्रेंस आप कह सकते हैं, जो आपको एक इन्विगरेटिंग सी, रिफ्रेशिंग सी खुशबू देता है। ये जो फूजर्स होते हैं ये बेसिकली क्या होते हैं, जब आप दिन की शुरुआत करते हैं तब लगाए जाते हैं। When you are going to to office, अपने काम पर जा रहे हैं, या फिर कैजुअली भी अगर बाहर जा रहे हैं, सुबह की शुरुआत जो है यूजुअली लोग सनी डे के दिन फ्यूजर से करते हैं। तो ये एक फ्यूजर फ्रेग्रेंस है, इसे मैंने ऑलरेडी यहाँ पर स्प्रे कर रखा है। इसकी कॉम्पोजिशन में दोस्तों जो यूजुअल अपने सिट्रसेस होते हैं, जो अपना एक सॉफ्ट सा स्वीट सा मस्की वुडी बेस होता है वो है। एक जैस्मिन भी है इसके हार्ट में, HEART NOTE में, यानी कि बीच में मिड नोट जो होता है एक परफ्यूम का। तो ठीक ठाक लगा, बहुत ही क्लीन, बहुत ही सोफिस्टिकेटेड फ्रेग्रेंस है, डेफिनेटली ऑफिस फ्रेंडली है और पब्लिक फ्रेंडली है, बहुत ही क्लीन और क्रिस्प फ्रेग्रेंस है। तो अगर आप एक अपने दिन की शुरुआत करना चाहते हैं एक ज़ोरदार कह सकते हैं कि फ्रेश खुशबू के साथ, जो बहुत ही ज़्यादा डोमिनेटिंग नहीं हो, बहुत ही ज़्यादा एग्जॉटिक नहीं हो अपने नेचर में, तो सेफिरो ठीक है, अच्छा लगा मुझे, लेकिन बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं लगा। Let's move on to J F. J F जो है वो दूसरा सैंपल है। इसके भी टॉप नोट्स ऑलमोस्ट सेम है। इसमें भी आपको बर्गमॉट, लेमन, लाइम, मैंडरिन, ये सारे नींबू फैमिली के जो भी सेंट्स हैं जो एसेंशियली यूज़ होते हैं फ्यूजर्स में, वो मिल जाएंगे। लेकिन this seems like a chypre fragrance इसमें, क्योंकि इन्होंने क्लेरी सेज ऐड किया है, स्पाइसेस, जूनिपर बेरी, ये सारी आपकी जो पाइन ट्रीज़ के पार्ट्स होते हैं वो हैं, साइप्रस है, पेटिग्रा, पेटिग्रा इज़ अगेन जो आपका नेरोली हम जिसे बोलते हैं, नेरोली का जो फूल होता है, बिटर ऑरेंज का जो फूल होता है, उसके जो ट्विग्स वगैरह होते हैं उससे बनता है पेटिग्रा, पेटिग्रा बोलते हैं उसे, वो फ्रेंच वर्ड है। At the heart gives the fragrance जो भी है। फिर है बेस में amber cedarwood and a mossy musky base. So this this seems like a chypre. So let's spray it on. Samples भेजे इन्होंने तो हम ट्राई करते हैं। फ्लोरिस का मैंने काफ़ी नाम सुना था, बट मैंने कभी आई don't know, पता नहीं, मैंने कभी हिम्मत नहीं की इनके परफ्यूम्स ख़रीदने की, या मुझे अपॉर्चुनिटी नहीं मिली। ओके, सो इनिशियली अल्कोहल का ब्लास्ट आया, सो वो थोड़ा सा मज़ा ख़राब कर देता है। But this seems like a very familiar fragrance, कुछ यूनिक uh, या कुछ बहुत ही धांसू नहीं लग रहा है, but fragrances change and let's not forget this is paper. Floris London की हिस्ट्री बड़ी पुरानी है दोस्तों, 1730, आप समझ सकते हैं। और वो ऐसी हिस्ट्री नहीं है जैसे क्रीड वगैरह की है जिसका कोई वेरिफिकेशन नहीं है। इनकी एक्चुअली जो है हिस्ट्री डॉक्यूमेंटेड है, फोटोग्राफ्स वगैरह आप ज़रूर इनके वेबसाइट पर चेक कीजिएगा, और स्पेशली Scentido के वेबसाइट पर जाकर इनका पूरा पोर्टफोलियो देखिएगा, क्योंकि इन्होंने फ्लोरिस को लॉन्च किया है इंडिया में।
इन दोनों के बारे में मुझे कोई आइडिया नहीं था दोस्तों, मुझे इनके रिव्यूज़ भी मैंने नहीं पढ़े हैं, मुझे ये भी नहीं पता था कि ये दो कॉम्पोजिशन एग्जिस्ट करते हैं आज से पहले। तो दिस इज़ डेफिनेटली पाइनी। शुरुआत तो बर्गामोट और वगैरह आई, थोड़ी सी मिठास आई, थोड़ी सी फ्रेशनेस आई, बट जो इसका डार्कर साइड है ये आप कह सकते हैं कि इवनिंग सेंट है। जब आप बाहर जाते हैं, अपने घर से बाहर निकलते हैं, अपने ऑफिस से बाहर निकलते हैं, आप अपने दोस्तों के साथ एक फॉर्मल डिनर पे जा रहे हैं, मीटिंग पे जा रहे हैं अपने बॉस के साथ, या फिर बस ऐसे ही यूजुअली बाहर जा रहे हैं, तो आप ये फ्रेगरेंस लगा सकते हैं। Definitely an evening fragrance. So एक शीप्र जो है वो थोड़ा डार्क फ्रेगरेंस होता है, इसमें स्पाइसीनेस ज़्यादा होती है, इसमें आपको वही पाइनी एलिमेंट्स ज़्यादा मिलेंगे जो हमारे इंडियन फ्रेगरेंसेज में आपको मस्की बेसिस ज़्यादा मिलते हैं। यहाँ पर आपको यूरोपियन फ्रेगरेंसेज में वो पाइनी एस्पेक्ट ज़्यादा मिलेंगे, मॉसी कैरेक्टर मिलेगा। जो आप इमेजिन कीजिए कि आ, आ, किसी भी जंगल में, किसी भी फॉरेस्ट में, या स्पेशली जो हाइट पर हाई हायर अल्टीट्यूड्स पे होते हैं, वहाँ पर जो ज़मीन जो होती है उस पर एक परत जमी होती है। पेड़ों पर बड़े बड़े पुराने ओक ट्रीज़, पुराने पुराने पेड़ जिनके ऊपर एक परत जमी हुई होती है, उससे जो खुशबू आती है, एक चादरी सी खुशबू कह सकते, दरदरी सी खुशबू आती है, वो होता है मॉस, अपना ओक मॉस। तो वो आपको यूजुअली इन यूरोपियन सेंट्स के बेसिस में मिल जाएंगे। Now let's move on to the main scent which is Floris London Santal. Santal जो है दोस्तों एक फ्रेंच वर्ड है फॉर सैंडलवुड ऑफ कोर्स, और फ्लोरिस एक ऐसा ब्रांड है जो मैं इनकी हिस्ट्री पढ़ रहा था, इन्होंने सैंडलवुड के साथ बहुत काम किया है, बहुत ही ज़्यादा काम किया। बॉक्स बहुत ही अच्छा लगा मुझे, बहुत ही सोफिस्टिकेटेड, एग्जॉटिक, बेसिक, बिल्कुल एक यूरोपियन फील है इसमें। I love simple presentations like this, like these, and these paper boxes really really are fantastic. बहुत बढ़िया है, इसके ऊपर एक फिनिश दी गई है, इसका जो लेबल है बहुत ही अच्छा है, lovely, so good work there. तो made in England, purveyors of the finest perfumes and toiletries to the court of Saint James since the year 1730. तो of course royalty के साथ associated है ये brand. Classic and original fragrances created over nine generations by the Floris family. तो मैंने जैसा आपको बताया था सिक्स से एट्थ तक तो मुझे पता था, प्रेजेंटली जो फैमिली है वो नाइन्थ जनरेशन है। दोस्तों कभी कभी ऐसा होता है ना कि ये बहुत सारे ब्रांड्स जो हैं उनकी हिस्ट्री बीच में खो जाती है, क्योंकि कभी क्या होता है कि नाइन्थ जनरेशन, ज़रूरी नहीं कि आपके आगे के जनरेशन्स भी जो हैं वो कंटिन्यू करें आपकी लेगेसी को, तो वहाँ पर जो है थोड़ा सा मार खा जाती हैं कंपनीज। देन अगेन कोई फ्यूचर में आके रियलाइज़ करता है कि अरे मेरी मेरी इतनी रिच हिस्ट्री थी, लेगेसी थी, क्यों ना मैं उसे उजागर करूँ वापस से दुनिया के पास, हमारी फैमिली की जो स्किल्स हैं, ओरिजिनल स्किल्स हैं, वो लेकर आऊँ। तो वो मुझे लगता है यहाँ पर हुआ है, and Floris has come back come back strongly. But बहुत सारे ऐसे रिव्यूज़ आपको ऑनलाइन मिल जाएंगे, स्पेशली जो हमारे यूके के रिव्यूअर्स हैं जो फ्लोरिस को रिव्यू करते हैं। तो let's take a sniff. I am really excited, बहुत ही ज़्यादा मुझे एक्साइटमेंट है, क्योंकि सैंडलवुड आपको पता है मेरे बहुत ही ज़्यादा करीब है, ये फ्रेगरेंस मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। और चंदन ही दोस्तों वो खुशबू है जो यूरोपियन फ्रेगरेंसेस हो, इंडियन फ्रेगरेंसेस हो, खुशबुओं को एक मैजिकल टच देता है। सो लेट्स डू दिस. और बहुत अच्छे रिव्यूज़ भी हैं इसके, तो I am already aware of the reviews. मैंने रिव्यूज़ नहीं पढ़े, मैंने बस स्कोर देखा है और स्कोर बहुत ही अच्छा था इसका।
क्या बात है, तो यहाँ पर धोखा नहीं हुआ। This is rich exotic. इसमें एक दोस्तों फिनेस है जो आपको पुराने सैंडलवुड फ्रेगरेंसेस से आती थी। ये फ्रेगरेंस एक ऐसा फ्रेगरेंस है जो मेरे जैसा इंसान जो गेरला वेटिवर पसंद करता है, जो पुराने दियोर के दियोर और सवाश पसंद करता है, जो क्लासिक फ्रेगरेंसेस हैं अपने अज़ारों का क्रोम पुराना वाला, बहुत ही बढ़िया। इसमें जो सैंडलवुड की खुशबू है बहुत ही बेहतरीन है, बहुत ही प्यारी है, बहुत ही जेन्युइन है। और इसके ऊपर एक इन्होंने फूजियर को बिल्ड किया है। So this has very interesting notes. और इसमें आपको खुशबू मिलेगी सिट्रसेस की, इसमें आपको खुशबू मिलेगी कुछ फूलों की, इसमें आपको खुशबू मिलेगी एक बहुत ही प्यारे से वुडी बेस की, जो संदल के अलावा भी इस फ्रेगरेंस को एक बहुत ही पावरफुल स्ट्रक्चर दे रहा है, एक बहुत ही रिच स्ट्रक्चर दे रहा है। ये दोनों फ्रेगरेंसेस तो बड़े ही सिंपल थे दोस्तों। This has pleasantly surprise me. यही कारण हो सकता है, यही रीज़न हो सकता है कि ये फ्रेगरेंस इतना पॉपुलर हो। So thank you again miss Surabhi, जो मार्केटिंग मैनेजर हैं Scentido की तरफ से, उनको शायद अंदाज़ा लग गया कि मुझे ऐसी चीज़ें पसंद हैं, इस तरीके के फ्रेगरेंसेस जो रिच हों, जो एग्जॉटिक हो, जो थोड़ी हिस्टोरिकल हों। चंदन यार सूंघते ही जो खुशबू है ना, वो आपके मन को खुश कर देती है और सारी थकान दूर कर देती है। And it's such a calming smell. This is beautifully blended with the spices and the citruses at the top. Brilliant, this is absolutely crazy. एकदम सोफिस्टिकेटेड सेंट है दोस्तों, रिच है। ऑफ कोर्स इसकी लॉन्जेविटी भी, जैसा मैंने वेबसाइट पर देखा, I am pretty sure कि आपको इसकी लॉन्जेविटी भी बहुत अच्छी लगेगी, यानी कि इसकी परफॉर्मेंस जो है बहुत अच्छी लगेगी। Even though it's a light coloured cologne sort, ये कोई बहुत ज़्यादा परफ्यूम ही नहीं लग रहा है, but I am pretty sure this will give you fantastic longevity. और स्पेशली ऐसे ऐसे मौसम में जहाँ पर हम रहते हैं, जहाँ पर गर्मी बहुत होती है दोस्ती, बहुत ज़्यादा अगर आप रिच सेंट लगा लें तो थोड़ी सी you know चुभन होने लगती है, थोड़ी सी घुटन होने लगती है। But this is absolutely beautiful. एक फ्रेगरेंस की याद आ गई यार, क्रीड का। क्रीड आपको पता ही होगा, जैसे मैं अभी बात कर रहा था, एक बहुत ही पॉपुलर लग्जरी फ्रेगरेंस हाउस है, अभी फ्रांस में बेस्ड है, बट यूके से उनकी हिस्ट्री अटैच्ड है। क्रीड का एक फ्रेगरेंस आता है जो यूजुअली क्या क्रीड के बारे में लोग अवेंटस की बात करते हैं, ओरिजिनल संटाल के बारे में बात करते हैं, और और भी जो थोड़े से पॉपुलर फ्रेगरेंस हैं नए वाले उनकी बात करते हैं। But there is this fragrance called Bois de Portugal. Bois de Portugal बहुत ही इंटेंस सैंडलवुड फ्रेगरेंस है, जिसमें टिपिकल ये कैरेक्टर फूजियर का मिलता है, एक मेंस फ्रेगरेंस, एक barber shop, clean, refreshing, amazing dynamic signature scent. मतलब ये एक ऐसी खुशबू है जो एक रिच परफ्यूम का भी काम करती है और एक कलोन का भी काम करती है, एक आफ्टर शेव का भी काम करती है। यूजुअली मैं क्या करता हूँ, जब भी मैं शेव करता हूँ तो मैं क्रीड का जो बॉ दे पोर्तुगाल है, मेरे पास लकीली एक पुराना बॉटल है जिसकी खुशबू बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और खुशबूदार है, बहुत ही मज़ेदार है। तो मैं क्या करता हूँ, अपने हाथ पर ले लेता हूँ और स्प्लैश कर लेता हूँ। I use it like a cologne, like an after shave. तो दोस्तों ये एग्जैक्टली उसी तरीके की खुशबू है और अब मुझे समझ में आया कि ये खुशबू इतनी पॉपुलर क्यों है। और दोस्तों ये कोई बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव परफ्यूम भी नहीं है।
आप Scentido इंडिया वेबसाइट पर जाइए, मैं नीचे लिंक्स मेंशन कर दूंगा और आप इसके प्राइसेस चेक कीजिए। मैंने इसके इंटरनेशनल वेबसाइट पर प्राइस चेक किया तो these were all under hundred euros. तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आठ हज़ार नौ हज़ार के बीच में ये परफ्यूम मिलता है। And you are you are getting hundred M L and this is a very powerful fragrance. आपको गेरला के सोफिस्टिकेटेड फ्रेगरेंसेस की याद आएगी, आपको क्रीड की बहुत ही पोर्तुगाल की याद आएगी, which I think is a brilliant thing. और ये एवरग्रीन सेंट है यार, आप चंदन की खुशबू को कभी परफ्यूमरी से अलग नहीं कर सकते। Perfumery and chandan are like one unit. तो I hope आज का वीडियो आपको मज़ेदार लगा हो। आप लेकिन इनकी वेबसाइट पर ज़रूर जाइए और चेकआउट कीजिए। बाकी भी फ्रेगरेंसेज जो हैं, बाकी जो ब्रांड्स हैं वो भी आप चेकआउट कीजिए, क्योंकि इनके पास जो ब्रांड्स का पोर्टफोलियो है बड़ा ही रिच है, बहुत ही इंटेंस है। जो सबसे महंगे ब्रांड्स आप इमेजिन कर सकते हैं वो इनके साथ हैं। And this is a legitimate store. ये ऑफिशियली इनवाइट करते हैं सारे ब्रांड एम्बेसडर्स को और सारे ब्रांड्स को इंडिया में लाइसेंस्ड हैं। तो दोस्तों इनका काम जो है वो बिल्कुल अनसरपास्ड है। इनका जो स्टोर है वो भी बहुत ही खूबसूरत है। अगर आप मुंबई में रहते हैं तो आप ज़रूर चेकआउट करें। एक्चुअली मेरा प्लान था स्टोर पर जाके व्लॉग बनाने का, बट इस साल पॉसिबल नहीं हुआ। 2021 आई प्रॉमिस यू, अगर ओपनिंग मिलती है, अगर चांस मिलता है तो I will definitely visit the store and give you कह कह सकते हैं कि वर्चुअल एक्सपीरियंस। सारे फ्रेगरेंसेस हम डिस्कस करेंगे, उनके जो जो स्टोर ओनर है उनसे बात करेंगे, फाउंडर है उनसे बात करेंगे, एंड हाउस द रिस्पॉन्स वो सब वगैरह जानेंगे और पब्लिक का क्या रिएक्शन होता है ऐसे फ्रेगरेंस, ऐसे रिच फ्रेगरेंस को अपनी इंडियन जो जनता है, परफ्यूम लविंग जनता है, वो कैसे एक्सेप्ट करती है। It will be a very interesting thing to watch. तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। आपको फिर से बेस्ट विशेष दे दूँ नए साल के लिए। कीप रॉकिंग, कीप स्माइलिंग, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। टेक केयर, गुड बाय। फिर मिलते हैं एक धमाकेदार वीडियो रिव्यू के साथ।